हेलो दोस्तों, आज की कहानी है बुढ़ापे की लाठी एक बुढ़ी मा की दर्द भरी कहानी एक पती पतने के जोड़ी को दो बच्चे हुए दोनों ही बेड़े, माँ बाप ने इन दोनों ही बच्चों को खुब प्यार से पाला पोसा पढ़ाया लिखाया बड़ा किया और इस काविल बनाया की यह अच्छी नौकरी कर सके समाज में अच्छा जीवन ब्यतित कर सके अपने बच्चों के लिए दिन रात कड़ी मेहनत करके एक बंगले जैसा दो मंजिला घर बना कर दिया ताकि दोनों बेटे साधी के बाद भी एक साथ लेकिन अलग-अलग कमरों में रह सके ताकि आगे चल कर कभी बटवारे का विचार न आये और इन में लड़ाई जगड़े ना हो दोनों बेटों को अच्छी नौकरिया लग गई दोनों की ही शादी हो गई बड़ा बेटा जो घर के पहले माले में रहता था उसको एक बच्चा भी हुआ पोती का मोह देखकर दादा दादे बहुत खुस हुए सब ठीक चल रहा था लेकिन थोड़े ही दिनों बाद बुढे पती की मौत हो गई जब तक पती जिंदा था दोनों बेटे और बहु मा का सम्मान किया करते थे जैसे ही पती मर गया दोनों बेटे और बहुए हर दिन मा की सेवा करना तो दूर मा को हर दिन खाना खिलाने के लिए भी राजे ना थे दोनों बेटे और बहुए ने मिटिंग की और तै किया की मा को खाना खिलाने की जिम्मेदारी बांट ली जाए यानि कि 15 दिन बड़ा बेटा और 15 दिन छोटा बेटा मा के खाने की जिम्मेदारी लेगा जिन बेटों को बिना दिन रात देखी भूख खाना होती हुई भी और मन चाहा खाना हमेशा खिलाने के लिए जो मा तयार रहती थी अब उसी मा को बेटों की यहाँ पर दिनों की हिसाब से खाना दिया जाता था मा का दिल बड़ा था, मा को इस बात की खुसी थी कि वह जैसे भी हो अपने बेटों के साथ रह रही है और इसी खुसी के कारण बेटों के द्वारा दी गई रूखी सुखी भी उसे किसी पकवान से कम न लगती लेकिन दुर्भाग्य की बात तब हो जाती जब किसी महीने में 31 दिन आ जाते और उस एक दिन मा को भुखा ही रहना पड़ता एक बार जब बड़े बेटी की यहां 15 दिनों तक खाना खाने की बारिच चल रही थी तब बड़ा बेटा अपनी बीबी और बच्चे की साथ कहीं बाहर किसी फंक्सन में जा रहा था बड़े बहू ने मा से कहा मा जी आज खाना नहीं बनाया है हम बाहर जा रहे हैं वहीं खाएंगे आप अपने लिए कुछ पका लेना और खा लेना बुढी मा ने कहा लेकिन बेटा मुझे तो गैस चलाना नहीं आता बहू ने कहा तो फिर ऐसा कीजिए कि पास वाले मंदिर में भंडारा लगता है आप वहीं पर जाकर खालिजिए तो आपको गैस चलाने की जुर्यत ही नहीं पड़ेगी पास में ही खड़ा बेटा और पोता या सब सुन रहे थें लेकिन कोई कुछ ना बोला बुढी मा को भूखा है छोड़ बेटा और बहु फंक्सन में निकल गए मा को थोड़ा दुख तो हुआ लेकिन फीर अपने आपको यह सोच कर मना लिया ठीक ही तो है कभी कभी बहु को भी घर के काम से आराम मिलना चाहिए और भगवान का भंडारा खाने का सौभाग किस्मत वालो कोहीम तो मिलता है मा खुसी खुसी मंदिर में जाकर भंडारा खायाई कुछ दिन ऐसे ही बीत गएं एक दिन बड़े बेटे को छुटी थी बेटा बहु और उनका बच्चा अपने घर में साथ में समय बिता रहे थे मा बाप छोटी बच्ची को पूछ रहे थे कि वा बड़ा होकर क्या बनना चाहता है और क्या करना चाहता है छोटी बच्ची ने बड़े ही सरल भावं से मा बाप को उत्तर देती हुए कहा वह बड़े होकर वकील बनना चाहता है उसकी इच्छा इस घर से भी बड़ा एक घर लेने की है लेकिन वह घर मंदिर के पास होना चाहिए माँ बाप ने पूछा घर के पास मंदिर क्यों होना चाहिए तब बच्चा माँ बाप से कहता है घर के पास मंदिर इसलिए होना चाहिए ताकि जब मैं बड़ा होकर किसी फंक्सन में बाहर जाओं तो आप दोनों को ज्यादा तकलिफ न हो मंदिर नजदिक रहेगा तो आपको ज्यादा दूर जाकर भंडारा नहीं खाना पड़ेगा मासूम बच्चे का ऐसा जब आप सुनकर दोनों ही के पैरो तले से जमीन खिसक गई उन्हें अपनी गलतियों का एहसास अब जाकर हुआ था जो उनकी पाँच साल के बेड़े ने पहले ही कर लिया था दोस्तों दुनिया के हैर मां बापिया सोचकर अपने बच्चों को बढ़ा करते हैं कि वह उनके बुढ़ापे की लाठी बनेंगे ना कि वह लाठी बनकर उनके ही पीट पर बरसेंगे कर्म का चक्र निरंतर घूमता रहता है दोस्तों आज जो तुम दुसरों के साथ कर रहे हो आगे चल कर तुम्हारे साथ वही होगा यह तै है इसलिए हमेशा याद रखो कि दुसरों के साथ वैसा ही बरताव करो जैसा तुम चाहते हो कि बाकी लोग तुम्हारे साथ करे मैं जानता हूँ दोस्तों यह मा की भाउक करने वाली इस कहानी को पढ़कर आप भी भाउक हो गये हैं लेकिन इस कहानी को लिखने का उद्देश से आपको भाउक करना नहीं था बलकि लोगों तक या संदेश पहुचाना था कि हमारे भारत वर्ष में जिस मा बाप को भगव ऐसा बेवहार हो रहा है वह नहीं होना चाहिए कहानी पूरी पढ़ने के लिए धन्यवाद इस कहानी को आप लोगों तक पहुचाईए जितना हो सकी सेर कीजिए और ऐसा करने से अगर कुछ लोग भी अपने बुढ़े मा बाप के साथ अच्छा बेवहार करने लगते हैं तो हम अपने आपको शोभाग गिसाली समझेंगे धन्यवाद